हेलो दोस्तों, और बढ़िया सब, स्वागत है आप सबका हमारे और आपके प्यारे से चैनल Cooking Mukhiya पर। आज हम बनाएँगे पूड़ी और कचौड़ी दोनों का मज़ेदार स्वाद वाली रेसिपी, और इसके साथ aloo ki sabji मिल जाए तो बात ही क्या है। और ये झटपट से बन जाती है, इसे आप सफ़र में भी ले जा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते इसे बनाना। तो इसके लिए हमने उड़द दाल को तीन से चार घंटे के लिए भिगो दिया था। देखिए आसानी से टूट रही है, इसका पानी निकाल देंगे, उसे हम ग्राइंडर जार में डाल देंगे। पहले इसे हम बिना पानी के ही पीसेंगे। तो यहाँ पे हमने एक टेबल स्पून खड़ा धनिया डाल दिया, उसे हमने पीस लिया है। तो अभी ये थोड़ा सा दरदरा है, तो इसमें थोड़ा सा हमने पानी डाल दिया है और इसे हमने पीस लिया है। तो ये बिल्कुल स्मूथ पिस के तैयार हो गया है। अब यहाँ पे हमने गेहूँ का आटा लिया है, वैसे हमने छान लिया था। तो हमने यहाँ पे दो कटोरी गेहूँ का आटा लिया है। अब इसमें हमने अदरक और मिर्च का पेस्ट डाल दिया है और इसमें दो पिंच हमने यहाँ पे हींग डाली। हींग से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। और इसमें कसूरी मेथी इस तरह से कस करके डाल दिया है। यहाँ पे हमने चिली फ्लेक्स डाला है और एक टेबल स्पून यहाँ पे घी डाला है। आप रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हो। अब इसे हम पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दाल को भी ऐड कर देंगे, पहले इसी तरह से मिक्स कर लेंगे, बाद में हम पानी से गूँथेंगे। तो ग्राइंडर जार में हमने थोड़ा सा पानी डाल लिया था, उसको भी डाल दिया, स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है। अब इसे हम अच्छे से पहले गूँथ लेंगे। एक सॉफ्ट डो लगाना है, जिस तरह से हम पूड़ी का लगाते हैं। तो ये आटा हो गया, इसे दस मिनट रेस्ट करने के लिए रख देंगे। देखिए दस मिनट हो गया है, आटा भी हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। इसका आटा थोड़ा सा सॉफ्ट ही रहता है, इससे पूड़ियाँ हमारी फूलेंगी। अब यहाँ पे इस तरह से हमने छोटी छोटी लोई बना ली है और यहाँ पे हम तेल लगाकर ही पूड़ी को बेलेंगे। देखिए इस तरह से हमने थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है। इस तरह से हमने बेल लिया, ना ज़्यादा मोटा रखना है ना ज़्यादा पतला रखना है, तो बस इस तरह से रखना है। देखिए अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे मेरे आने वाले वीडियो का लिंक आप तक पहुंच सके। तो ऑयल गर्म हो गया है, तो एक पीस छोटा सा डाल के देखा है हमने, ऑयल गर्म हो गया है। तो इसमें हमने पूड़ी डाली है। इस तरह से देखिए फूल के ऊपर आ गई है। इसे हम अच्छे से क्रिस्प होने तक सेक लेंगे। आप इसे सफ़र में भी ले जा सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगी। तो देखिए पूड़ियाँ हमारी बनके तैयार हो गई, सारी पूड़ियों को हमने सेक लिया। तो Bedmi Puri के साथ चटपटे मज़ेदार Dubki vale aloo ki sabji बनाएंगे। तो यहाँ पे एक पैन में हमने दो चम्मच धनिया, आधा टीस्पून जीरा और एक चौथाई टीस्पून हमने यहाँ पे सौंफ डाली है और स्लो फ्लेम पर ही हमने इसे भून लिया है। इसे ठंडा कर लेंगे और इसे पीस लेंगे। यहाँ पे हमने लोहे की कढ़ाई ली है। अब इसमें हमने दो चम्मच ऑयल डाल के गरम कर लिया है। आधा टीस्पून हमने यहाँ पे हींग डाली है। हींग ज़रूर डालें, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और दो प्याज को हमने बारीक चॉप करके डाल दिया है, इसे भी हम भून लेंगे। यहाँ पे हमने आलू लिए हैं उबले हुए, इसे हमने ठंडा कर लिया है।
एक बार आप Bedmi Puri के साथ चटपटे मज़ेदार Dubki vale aloo ki sabji ज़रूर बना के देखें। ये मथुरा की फेमस रेसिपी है। तो देखिए इस तरह से हमने आलूओं को छील लिया है और इसे हम थोड़ा सा बड़ा बड़ा ही काटेंगे इस तरह से। इस रेसिपी को बनाना बहुत ही आसान है, आप एक बार बना के देखिए। तो इस तरह से हमने आलू काट लिए हैं। यहाँ पे हमने अदरक, लहसुन, हरी मिर्च को इस तरह से काट लिया है, इसको भी हम डाल देंगे। तो प्याज को हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे जिससे हमारा प्याज अच्छे से भुन जाए। यहाँ पे हमने दो टमाटर, छोटे दो टमाटर लिए हैं, इसे हमने क्रश कर लिया है और इसे भी डालकर अच्छे से भून लेंगे। मसालों से जब तक ऑयल सेपरेट हो जाए तब तक हमें भूनना है। तो देखिए मसाला हमारा हो गया है। इसमें हम एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स डालेंगे, ये है बेसन। हलवाई लोग बेसन का यूज़ करते हैं जिससे सब्जी की ग्रेवी बहुत अच्छी बनती है। यहाँ पे आधा टीस्पून हमने हल्दी लिया है और आधा टीस्पून हमने गरम मसाला, एक चम्मच धनिया डाला है और आधा टीस्पून हमने लाल मिर्च डाली है। ये मसाला जो हमने भूना था इसको हमने पीस लिया है, तो इसका हमने डेढ़ चम्मच डाल दिया है। इसको भी मिक्स करके अच्छे से हम भून लेंगे। गैस की फ्लेम हमने लो टू मीडियम रखी है। अब यहाँ पे हम आधा कप पानी डाल देंगे जिससे मसाले अच्छे से भुन जाएं। यहाँ पे हमने आधा चम्मच आमचूर डाला है। तो मसाले से देखिए ऑयल सेपरेट हो गया है, मसाले अच्छे से भुन गए हैं। अब इसमें हम आलू डाल देंगे। आलू डालकर हम इसे एक मिनट तक भूनेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से आप सूखी सब्जी भी बना सकते हो। अब इसमें हम आवश्यकता अनुसार पानी डाल देंगे, जैसे आपको ग्रेवी चाहिए उसी अनुसार आप पानी डालें। अब इसमें एक हम उबाल आने देंगे। अगर आपको हमारी रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें। ढककर हमने सब्जी को पाँच मिनट पका लिया है। हम नमक डालना भूल गए थे तो हमने लास्ट में नमक डाला है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सब्जी हमारी बन गई है। देखिए कितनी शानदार सब्जी बनके तैयार हुई है। इसमें हमने हरा धनिया डाल दिया है। अब इसे हम सर्व कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने दोने में सर्व किया है। देखने में ही कितनी शानदार सब्जी लग रही है। एक बार आप इस तरह से बना के ज़रूर देखें और कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको रेसिपी कैसी लगी। Thanks for watching, take care, bye.